नमस्कार साथियों, gorakhpur से मुंबई जाने वाली ट्रेन में ट्रेन का जो डिब्बा होता है सी फाइव, उसमें दो लड़कियां बैठी हुई थी और दोनों अकेली चुपचाप बैठी हुई थी। काफी खूबसूरत लड़कियां थी। इतने में टीटी आ जाता है। टीटी जो होता है वो देखता है जब लड़कियों को और उनसे टिकट मांगता है तो लड़कियों में से एक लड़की के पास टिकट नहीं होता। टीटी उनसे कई सवाल पूछता है और कहीं ना कहीं उनकी खूबसूरती देखकर और टीटी ये भी भांप जाता है कि ये अकेली है। टीटी फिर इसका फायदा उठाता है क्योंकि उसमें से एक लड़की के पास टिकट नहीं था तो वो टीटी बैठ जाता है उन लड़कियों के पास, उनसे बातें करने लगता है। उसकी ड्यूटी खत्म हो रही थी लखनऊ में, लेकिन वो चला जाता है उनके साथ मुंबई तक। कहानी काफी शानदार है, बहुत अच्छी है, लेकिन कहानी पूरी सुनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिए। दरअसल साथियों, पूरी कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि gorakhpur से मुंबई जाने वाली जो ट्रेन, उसमें एक सी फाइव डिब्बा स्लीपर कोच, उसमें दो लड़कियां बैठी थीं। टीटी आता है, टीटी का नाम होता है रोहित गुप्ता, और वो जो दो लड़कियां थीं उनमें एक का नाम होता है दीपिका, जिसकी उम्र होती है 26 साल, और एक लड़की का नाम होता है रितिका, उसकी उम्र होती है 22 साल। दरअसल वो दोनों बहनें ही थीं और दोनों मुंबई जा रही थीं। तो जब टीटी आता है रोहित गुप्ता उनके पास, पूछता है टिकट दिखाइए, तो लड़की जो दीपिका होती है जिसकी उम्र 26 साल होती है, देखने में काफी खूबसूरत थी, रितिका उससे भी अच्छी, उससे भी खूबसूरत थी। तो वो बताती है दीपिका की टिकट मेरे पास नहीं है, लेकिन बी फाइव डिब्बे में मेरे ससुर बैठे हुए हैं, सास और ससुर दोनों बैठे हैं, उनके पास मेरा टिकट है, लेकिन इस लड़की का टिकट नहीं है। अब जो रोहित गुप्ता होता है वो बड़े चक्कर में पड़ जाता है, कहता है ये देखो, मन में सोचता है कि ये तो कह रही है कि मेरे ससुर बैठे हुए हैं, लेकिन इसके तो ना मांग में सिंदूर है, ना हाथ में चूड़ियां हैं, ना पायल है, ना कुछ है, कहीं से लग नहीं रहा है कि ये विवाहित है, शादीशुदा है, तो ये ऐसा क्यों कह रही है। तो वो दीपिका से फिर पूछता है, कहता है टिकट आपका बी फाइव में है, आप यहाँ बैठी हो, मेरी ड्यूटी बस यहीं तक है, सी फाइव तक है, बी फाइव में मेरा दूसरा साथी है, चलो मैं उससे कंफर्म कर लेता हूँ। अब वो अपने साथी के पास फोन लगाता है, जो रोहित गुप्ता नामक टीटी होता है, जो कि बी टू में बैठा हुआ था। बी टू में उसकी ड्यूटी थी उसके दूसरे साथी की, उसके पास फोन करता है रोहित गुप्ता, कहता है देखो फला फला सीट पर क्या, अ, दो लोग बैठे हुए हैं। तो वो बताता है हाँ इस इस नाम के लोग बैठे हुए हैं।
तो रोहित उससे कहता है कि देखो उनकी टिकट मत चेक करना, मैं अभी आऊँगा तो उनकी टिकट चेक करूँगा। दरअसल सी फाइव में दो लड़कियाँ बैठी हुई हैं और वो कह रही हैं कि मेरा टिकट उनके पास है। तो दूसरा टीटी कहता है, ठीक है सर, आ जाइए, आप चेक कर लीजिए। इसी बीच आ जाता है स्टेशन। स्टेशन पर जो ही गाड़ी रुकती है तो रोहित गुप्ता दौड़ते हुए जाता है बी टू कोच में। बी टू कोच में जाने के बाद वो पहुँचता है उन लोगों के पास तो उनसे पूछता है, क्या आपके पास जो सी फाइव में लड़कियाँ बैठी उनका टिकट है? तो वो लोग कहते हैं हाँ है, और वो लोग टिकट दिखाते हैं। टिकट एक ही लड़की का होता है, दीपिका का। तो टीटी रोहित गुप्ता उनसे फिर पूछता है, कहता है, टिकट तो एक ही लड़की का है और दूसरी लड़की का टिकट कहाँ है? तो वो लोग कहते हैं कि उसका टिकट हमको नहीं पता, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमारा लेना देना बस उसी से है, दीपिका से है, वो उसको ले जा रही है तो उसको क्यों ले जा रही है, कैसे ले जा रही है, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। रोहित गुप्ता काफी हैरान हो जाता है टीटी ये लोग ऐसा कैसे बात कर रहे हैं। फिर वो बैठ जाता है, उनसे पूछता है कि ये बताइए आप इसमें जा रहे हैं एसी कोच में बी टू में, और आपके साथ में जो लड़कियाँ हैं वो स्लीपर में जा रही हैं, ऐसा क्यों है? तो वो शख्स जो बूढ़ा शख्स होता है, जो कि उस दीपिका का ससुर था, वो बड़बड़ाने लगता है टीटी को, कहता है तुमसे इससे क्या मतलब है, तुमसे क्या लेना देना है, हम कहाँ बैठे हैं, जनरल में बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, वो कहाँ बैठी हैं, तुम्हारा काम है टिकट चेक करना, टिकट चेक करो और यहाँ से जाओ। तो टीटी कहता है कि गुस्सा मत हो, हमने बस ऐसे ही पूछ लिया, दरअसल वो लड़कियाँ जो है रो रही थी। तो सास बोलती है, कहती है हाँ वो बड़ी बदतमीज है और उनका यही काम है, वो नाटक करती है। तो टीटी को कुछ समझ नहीं आता है कि आखिरकार ये लोग ऐसी क्यों बातें कर रहे हैं और इन्होंने उन लड़कियों को वहां क्यों बैठा रखा है। उसमें से एक को बहू बताते हैं, एक को बहू की बहन बताते हैं और स्वयं बी टू में बैठे हैं, उनको सी फाइव में बिठा रखा है अकेली लड़कियों को। टीटी को शंका हो जाती है। अब वो सोचता है इस राज का अब बार बार इनसे क्या पूछें, नाराज भी हो रहे हैं। तो वो थोड़ी देर वहीं पे बैठ जाता है, सोचता है अभी इनके हाव भाव, इनका थोड़ा तरीका तौर तरीका जानेंगे। तो वो जब वहां बैठ जाता है चुपचाप तो उनकी बातें सुनने लगता है। तो सास जो है थोड़ी देर बाद बोलती है अपने पति से, कहती है वो इतनी दुष्ट है कि मेरे बच्चे को खा गई और अब भी जहां जा रही है अपनी बहन को लेकर के जा रही है, ये जिंदगी भर हमको परेशान करेगी, इसी तरह हमारी छाती पर मूंग डलेगी। टीटी रोहित गुप्ता को अब समझते देर नहीं लगती कि वो जो लड़की दीपिका है वो दरअसल विधवा हो चुकी है और इनका बेटा जो है वो मर गया है, उसका देहावसान हो गया है। इसी वजह से उस लड़की के मांग में सिंदूर, हाथ में चूड़ियां नहीं थी। टीटी जब पूरी बात समझ जाता है, अगला स्टेशन आ जाता है, वो फिर जाता है उन दो लड़कियों के पास सी फाइव कोच में। सी फाइव कोच में जब जाता है तो दीपिका से कहता है हाँ मैं गया था बी टू में, तुम्हारे सास ससुर मिले, पर उनके पास एक ही टिकट है। तो दीपिका कहती हाँ एक ही टिकट है, मैंने बताया तो था, अब मैं क्या करूँ? तो कहता है अब तो आपको टिकट बनवाना पड़ेगा, जुर्माना देना पड़ेगा। तो कहती कितना जुर्माना? तो वो कहता है नौ सौ रुपये जुर्माना पड़ेंगे, मैं आपका टिकट बना दूंगा। तो दीपिका कहती है ठीक है बना दो। अब दोनों बहनें पैसा इकट्ठा करने लगती हैं, दूसरे दोनों बहनें मिला करके एक हजार रुपया इकट्ठा करती हैं। नौ सौ रुपये वो रोहित को दे देती हैं, टीटी को। रोहित गुप्ता ये सब देख रहा था। नौ सौ रुपये जब वो उसको मिल जाते हैं तो वो उनकी टिकट बना देता है, कहता है ठीक है अब आराम से आ, तुम जा सकती हो मुंबई तक। इसी बीच में उन दोनों लड़कियों ने खाने का ऑर्डर दिया था, खाना आ जाता है। खाने के हो रहे थे एक सौ सत्तर रुपये। तो जब खाना आया तो दीपिका ने कहा ले जाओ, मुझको नहीं चाहिए खाना। तो जो वेटर था उसने कहा कि अभी तो आपने मंगाया था, अब इतनी जल्दी खाना मना कर रही हो, मैं जब लेके आ गया। तो रोहित भी कहता है कि मुंबई तक जाना है, खाना खा लो। तो वो दीपिका बताती है मेरे पास अब सौ ही रुपये बचे हैं और इनको मैं रास्ते में चाय नाश्ते के लिए रखूंगी और मेरे पास अब रुपए नहीं है। तो वो कहता है नहीं रुपए, मुंबई तक जा रही हो, तुम्हारे पास इतने रुपए नहीं है, एक सौ सत्तर रुपये, सौ रुपये हैं तुम्हारे पास, कैसे जाओगी, क्या है तुम्हारा सिस्टम? पर वो कहती हैं कि है सो है, पर मेरे पास रुपए नहीं है, मैं अब खाना नहीं लूंगी। रोहित काफी इसको देख करके सहम जाता है और उस वेटर से कहता है खाना रख दो, मैं इसके पैसे देता हूँ। जो टीटी रोहित गुप्ता होता है वो उसके पैसे दे देता है। दोनों लड़कियां खाना खाती हैं, टीटी बैठा रहता है। टीटी अब उनसे और भी बातें जानना चाह रहा था। टीटी ने पूछा ये बताओ वो तुम्हारे सास ससुर हैं, तुम उनकी बहू हो, ये तुम्हारी बहन है, पर वो तुमको अपने साथ बी टू में क्यों नहीं उन्होंने टिकट ली, क्या टिकट नहीं मिली, क्या वजह थी? तो दीपिका कहती है ये मुझको नहीं पता, ये तो आपको उन्हीं से पूछना चाहिए था। तो रोहित कहता है मैंने पूछा था पर वो लोग तो काफी चिल्लाने लगे, बड़बड़ाने लगे। तो दीपिका ने बताया हाँ वो ऐसे ही बात करते हैं। तो रोहित कहता है कितने साल हुए तुम्हारी शादी को, क्या हुआ था, कैसे क्या हुआ था? तो दीपिका बताती है कि मेरी शादी को तीन साल हो चुके हैं, दो साल ही हुए थे शादी को कि मेरे पति का देहांत हो गया। तो पूछता है कैसे देहांत हो गया दो साल में ही? तो दीपिका बताती है कि वो शराब ज़्यादा पीते थे। और फिर रोहित आगे पूछता है ये बताओ तुम अपनी बहन को लेकर के क्यों जा रही हो, क्योंकि तुम्हारे सास ससुर तो नाराज है इससे। तो दीपिका कहती है ये मेरी बहन है, बाईस साल की है, मेरे घर में केवल मेरे माँ बाप हैं और वो भी काफ़ी बुजुर्ग हैं, मेरा कोई भाई नहीं है, ये काफ़ी पढ़ी लिखी लड़की है, मैं चाहती हूँ कि मैं जब बम्बई जाऊंगी तो वहाँ पे मैं जिस कंपनी में काम करती हूँ उसी कंपनी में मैं इसको भी लगा लूंगी, तो दो चार पैसे ये कमाने लगेगी, अपना खर्चा निकाल लेगी, मेरे माँ बाप का सहारा होगा, इसलिए मैं इसको ले जा रही हूँ। लेकिन मेरे सास ससुर की इच्छा नहीं है कि मैं इसको ले जाऊं, दरअसल वो समझते हैं कि ये मेरे घर में रहेगी, लेकिन मैंने और इसने सोच रखा है कि मैं जाते ही इसको एक किराए पर कमरा की व्यवस्था कर दूंगी, ये वहीं पे रहेगी और कंपनी में काम करेगी और अपना जीवन यापन और रोजगार की कुछ देखेगी, रोजगार की व्यवस्था। तो रोहित उनकी बातों को जब सुनता है तो काफ़ी हैरान रह जाता है। रोहित और दीपिका और रितिका जब बातें कर रहे थे तो कंपार्टमेंट में उपस्थित अन्य भी लोग उनकी बातों को काफ़ी ध्यान से सुन रहे थे। उनको भी काफ़ी इंटरेस्ट था उसकी बातों में, उसकी जब जो बीती हुई, उसकी आप बीती थी उसको सुन रहे थे वो लोग, तो उनको भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। खैर थोड़ी देर बाद रोहित उठता है, कहता है मैं जा रहा हूँ और टाइम मिलेगा तो फिर आऊँगा। ऐसा कह के वो वहाँ से चला जाता है। जो लड़कियाँ थीं रितिका और दीपिका, उनको भी कहीं ना कहीं उसके साथ में अच्छा लग रहा था और रोहित भी उनकी खूबसूरती देख करके काफ़ी उन पे उसको समझ नहीं आ रहा था, उसको उसका इंटरेस्ट हो गया था उन दोनों में, उसको बातें उनकी अच्छी लग रही थी, उनसे बातें करना चाह रहा था। थोड़ी देर घूम फिर कर रोहित फिर आ जाता है उन लड़कियों के पास और उनसे फिर पूछता है, ये बताओ जब तुम्हारे माँ बाप को क्या पता नहीं था कि तुम्हारा होने वाला पति शराब पीता है, आखिरकार ये शादी कैसे हुई? तो दीपिका बताती है, दरअसल मेरे माता पिता काफ़ी गरीब थे, गरीब हैं, और जब उनको बताया गया कि एक लड़का है मुंबई में परिवार रहता है, पूरा सेटल है, बाहर वहीं कमाते हैं, वहीं रहते हैं, तो मेरे माँ बाप को लगा कि अच्छे लोग हैं। जो मध्यस्थ था उसने बताया था काफ़ी अच्छे लोग हैं, और इन लोगों को भी एक बहू चाहिए थी, सुंदर चाहिए थी और जो कि गांव की रहने वाली हो ऐसी बहू चाहिए थी जो कि उनके बेटे को संभाल ले। रिश्ता हो गया, जल्दबाजी में सारा काम हो गया और शादी के दो ही साल जब हुए वो काफ़ी मारपीट और मेरे साथ गलत व्यवहार करता था। खैर जैसे तैसे मैंने काटा, लेकिन दो साल में ही उसका देहांत हो गया। सास ससुर मिल करके अब मुझको उसका दोषी मानते हैं कि मेरी वजह से ऐसा हुआ है और मेरी काफ़ी वहाँ पे नाकदरी है, वो लोग मुझको काफ़ी मनहूस मानते हैं और इसीलिए मेरे साथ ऐसा व्यवहार करते हैं वो लोग। ये सब बातें चल ही रही थी। तो रोहित बताता है मेरी ड्यूटी लखनऊ तक है तो मैं लखनऊ में ही उतर जाऊंगा। खैर शाम हो जाती है, रोहित सबको बाय कहता है, लड़कियों को अच्छा तो नहीं लगता लेकिन वो भी बाय कह के वहां से रोहित चला जाता है, लखनऊ में उतर जाता है। लड़कियां भी खाना खा चुकी थी, नाश्ता वास्ता चाय वगैरह हो गई थी। अब रात हो चुकी थी, गाड़ी जो है वो रात में ही क्रॉस कर गई झांसी। जब झांसी में जब सुबह हुई, सुबह वो दोनों लड़कियां उठी बैठी हुई थी, सब कंपार्टमेंट के लोग भी उठे, तभी उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है, गुड मॉर्निंग। रितिका और दीपिका देखती हैं कि ये तो रोहित गुप्ता है, टीटी। वो दोनों खुशी से उछल पड़ती हैं, बोलती हैं सर आप आप तो उतर गए थे रास्ते में ही। रोहित बताता हाँ उतर गया था मैं स्टेशन पर, पर फिर मैं मेरी आ, मेरा मन नहीं हुआ उतरने को और मैं फिर से चढ़ गया ट्रेन में। तुमने चाय पी? तो वो लड़कियाँ बताती नहीं अभी हमने ब्रश किया है अभी चाय नहीं पी है और अभी चाय पियेंगे। खैर रोहित जो है वहीं पे बैठ जाता है। आसपास के लोग कंपार्टमेंट के वो भी काफ़ी खुश हो गए थे क्योंकि कहीं ना कहीं उनको भी अच्छा लग रहा था रोहित और जो दीपिका की बातें हो रही थी। और रोहित उनको सबको बीच बीच में चाय नाश्ता वगैरह करवा रहा था तो उनको भी काफ़ी अच्छा लगता है। काफ़ी व्यवहार कुशल व्यक्ति था रोहित गुप्ता नाम का टीटी। तो रोहित फिर उनके पास बैठ जाता है, बातें होने लगती हैं। रोहित बताता है, रोहित से वो पूछती है, दीपिका आप कहाँ तक जाओगे सर? तो वो कहता है, मैं अब मुंबई तक जाऊँगा। दरअसल रोहित ने तीन दिनों की छुट्टी डाल दी थी, ऑनलाइन छुट्टी ले ली थी और वो उसको अब कहीं ना कहीं दीपिका और रितिका का साथ पसंद था। अपनी ड्यूटी से छुट्टी लेकर के वो मुंबई की ओर अपना गंतव्य बना लेता है कि मुंबई तक इनके साथ जाएँगे। रास्ते में जहाँ भी ट्रेन रुकती, कहीं रोहित उतर जाता है स्टेशन से, इधर उधर की बातें होती, चाय नाश्ता करवाता और उनसे तरह तरह की बातें और सवाल हो रहे थे। खैर आ जाता है मुंबई का कुर्ला स्टेशन, जहाँ पर इनको उतरना था दीपिका और रितिका को। रोहित बीच बीच में उनके सास ससुर से भी मिल आता था। वो सारे लोग जब वहाँ पे उतरे तो रोहित ने डिब्बे में ही दीपिका से कहा कि मुझको अपना नंबर दे दो। दीपिका ने कहा, सर मैं अपना नंबर तो नहीं दे सकती हूँ, पर आप मुझको अपना नंबर दे दीजिए, जब भी मुझको टाइम मिलेगा मैं आपके पास कॉल कर लूँगी। खैर रोहित अपना नंबर दे देता है। दीपिका, उसके सास ससुर और रितिका उतर जाते हैं कुर्ला स्टेशन। रोहित वहां से आ जाता है घर। दीपिका के फोन का इंतजार कर रहा था, लेकिन दीपिका ने उसके पास तीन दिन हो गए कोई फोन नहीं किया। रोहित का मन नहीं लग रहा था। इसी बीच जब तीन दिन हो जाते हैं तो एक दिन शाम को एक अननोन नंबर से कॉल आती है रोहित के पास। रोहित हेलो करता है, उधर से फोन आ, उधर से लड़की बोलती है, हेलो सर मैं दीपिका बोल रही हूँ, मुझे पहचाना? रोहित कहता है, हाँ पहचानूंगा कैसे नहीं, मैं तो तुम्हारे फ़ोन का काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा था, तुमने इतने दिन फ़ोन क्यों नहीं किया? तो दीपिका बताती है, हम लोग जब घर गए कुर्ला में, जब हमारा घर है वहाँ पे सास ससुर के साथ में काफ़ी कलह और बातचीत हुई, काफ़ी सही नहीं था माहौल। उसके बाद में आज मैंने अपनी बहन के लिए कमरा ले लिया है अलग, और मैं अपने बहन को वहाँ पे सेटल कराने आई हूँ, तो यहीं से मैं फ़ोन कर रही हूँ आपके पास, घर में ऐसा माहौल नहीं है। रोहित कहता है, दीपिका मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ, बुरा तो नहीं मानोगी? दीपिका कहती हाँ सर बताइए। तो रोहित कहता है, दीपिका मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, I love you. इतना जब वो कहता है तो उधर से कोई आवाज़ नहीं आती। रोहित समझता है कि कहीं दीपिका नाराज़ तो नहीं हो गई। रोहित के मन में उधेड़बुन चलने लगती है, उसका बीपी हाई लो होने लगता है। उधर से दीपिका जो है थोड़ी देर बाद सिसकियों की आवाज़ आने लगती है उसकी, वो रोने लगती है। रोते ही रोते कहती है, sir I love you too.
इसके बाद में वो फ़ोन काट देती है। इतने में रितिका आ जाती है, पूछती है दीदी रो क्यों रही हो? तो दीपिका अपनी बहन को बताती है कि सर का फ़ोन था, रोहित गुप्ता जो टीटी, उनका फ़ोन था और उन्होंने बताया कि वो मुझसे शादी करना चाहते हैं। दरअसल रोहित ने जो बात उसको बताई थी, रोहित जो है उसकी माँ जो है वो काफ़ी समय पहले ही विधवा हो गई थी, उसके पिताजी का देहांत हो गया था, रोहित जब छोटा ही था। रोहित की माँ को काफ़ी परेशानी हुई, रोहित को पालने में लोग ताने देते थे, लोगों से बचते बचाते उसने रोहित का पालन पोषण किया। रोहित जब बड़ा हुआ, अच्छी शिक्षा दीक्षा हुई, टीटी बन गया, तो रोहित ने अपनी माँ के संघर्ष को देखा था और उसने ये निश्चय किया था अगर शादी करूंगा तो किसी विधवा से ही करूंगा। इसीलिए रोहित शायद जब उसको ये सारी कहानी पता लगी थी सी फाइव डिब्बे में, तो इसीलिए बार बार वो जा करके दीपिका और रितिका के पास जाता था। कहीं ना कहीं उसको लग रहा था कि ये मेरा वही हमसफर बन सकता है जिस जिसको मैं चाहता था, जिस जैसा मेरा संकल्प था अपने माँ को कष्ट, माँ के कष्टों को देखते हुए। जब दीपिका रितिका को ये बातें बताती है तो रितिका भी काफ़ी खुश हो जाती है। वो कहती है दीदी सर तो बहुत अच्छे हैं, आप मना मत करना, आप शादी कर लीजिए, कैसे आपका जीवन आगे संवरेगा। तो दीपिका कहती ठीक है, अभी पहले जानना समझना एक दूसरे को जरूरी रहेगा। दीपिका रितिका आपसी सहमति से ये निश्चय करते हैं कि अभी दो तीन महीने हाँ नहीं करूंगी मैं, और परखने की कोशिश करूंगी कहीं कोई इसके मन में कुछ गलत भावना तो नहीं है। खैर रोहित भी काफ़ी अच्छा लड़का था। दो तीन महीने जब बातें होती रहती हैं, दोनों लोग आपस में एक दूसरे को समझ लेते हैं, तब घर वालों को बताते हैं। घर वालों को बताते हैं, रोहित जो होता है आ जाता है उनके सास ससुर के घर पर। सास ससुर को जब पता लगता है कि दीपिका की शादी इतने बड़े आदमी, नौकरी पेशा वाले व्यक्ति टीटी के साथ होने जा रही है, इतने पढ़े लिखे शख्स के सब साथ में, तो वो भी सन्न रह जाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनको भी बाद में ऐसा लगता है नहीं ये हमारी बहू है और इसका कैसे गुजारा होगा, तो अब इसकी शादी हो जानी चाहिए, तो वो लोग फिर मान जाते हैं। बाद में वो दीपिका और जो रोहित गुप्ता होते हैं, दोनों लोग अपने अपने माता पिता, दीपिका के माता पिता, दीपिका के सास ससुर और रोहित की जो माँ होती है उनके मौजूदगी में शादी कर लेते हैं और खुशी खुशी अपना जीवन यापन करने लगते हैं। कहानी आपको कैसी लगी, ये एक सच्ची घटना है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें और कहानी को शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.